नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में। 4 फरवरी की सबसे बड़ी खबर, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से सीधी खबर आ रही है कि अब तक कितने फॉर्म भरे गए हैं और क्या 25 अप्रैल को रीट की परीक्षा हो जाएगी। तो दोस्तों, पूरे न्यूज़ के बारे में बात करने वाले हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप रीट की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पर रोजाना मॉडल टेस्ट पेपर लाए जा रहे हैं, आप ज़रूर जुड़ें और चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो उस लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं न्यूज़ क्या है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि रीट के लिए अब तक साढ़े ग्यारह लाख आवेदन। जी हाँ दोस्तों, अजमेर राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट के आवेदन से 70 करोड़ रुपए कमाए हैं। अब तक रीट के लिए प्रदेश भर से साढ़े ग्यारह लाख आवेदन प्राप्त हो चुके हैं, जबकि गुरुवार को ऑनलाइन फॉर्म भरने का शुल्क जमा करवाने का अंतिम दिन है। नोडल एजेंसी बोर्ड को उम्मीद है कि आवेदनों की संख्या 12 लाख के पार जा सकती है और शुल्क के रूप में प्राप्त होने वाली आय का आंकड़ा भी 75 करोड़ रुपए तक जाएगा। रीट के लिए आवेदन प्रक्रिया 11 जनवरी से शुरू हुई थी और 4 फरवरी को शुल्क जमा करवाने की अंतिम दिनांक और अभ्यर्थियों को 8 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन करने का अवसर दिया जाएगा। 25 अप्रैल की दो पारियों में आयोजित की जाएगी परीक्षा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि परीक्षा 25 अप्रैल को आयोजित की जाएगी, ऐसा लिखा है। और आज जो है दोस्तों, वह कल जो है वह आपके लास्ट डेट है आवेदन वो शुल्क जमा करवाने की। तो जिन्होंने भी आवेदन नहीं किया है ज़रूर आवेदन करें। और कल 5 तारीख को, 5 फरवरी को जोधपुर हाई कोर्ट में जो दोस्तों सुनवाई है परीक्षा जो बीएसटीसी बीएड विवाद को लेकर के, यदि वहाँ पर जो है दोस्तों यदि दिया जाता है बीएड वालों को लेवल फर्स्ट में बैठने का मौका दिया जाता है, तो निश्चित रूप से फॉर्म की जो परीक्षा ये डेट है वो आगे जाएगी, ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि आगे जाएगी और परीक्षा तिथि पर भी पुनर्विचार उसके बाद किया जा सकता है। तो कल 5 फरवरी को जोधपुर हाईकोर्ट का क्या निर्णय आता है उसी का इंतजार है, उसी के अकॉर्डिंग आगे की जो रणनीति है वो ये देखेंगे कि परीक्षा तिथि आगे जाती है या नहीं जाती है। तो दोस्तों कल का इंतज़ार ज़रूर कीजिए और कल जो सुनवाई है उसमें अहम फैसले लिए जा सकते हैं रीट परीक्षा तिथि को लेकर, फॉर्म जो है उसकी डेट को आगे बढ़ाने को लेकर। आपको क्या लगता है कि दोस्तों बीएड वालों को बीएसटीसी फर्स्ट लेवल में मौका मिलेगा कल या नहीं मिलेगा? आप अपनी राय ज़रूर देना चाहिए, क्या मौका देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ज़रूर राय बताइएगा। दोस्तों न्यूज़ अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के वीडियो आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। दोस्तों मिलते हैं अगली न्यूज़ और अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.